हेलो वीवर्स मेरे किचन में आप सबका स्वागत है तो आज मैं आपके लेकर आई हूं बहुत ही चटपिटी चटकारेदार और मज़ेदार सी रेस्पी इसे देखते ही आपके मुझ में पानी आ जाएगा और बनाना इतना असान है कि आप इस वीडियो को देखकर रह नहीं पाएंगे और जट से अपनी किचन में जाएंगे और बना कर इसे खाएंगे तो चलिए आज हम बनाते हैं पानी वाले पकोड़े तो इन पकोड़ों में आपको तीन तरह का टेस्ट मिलेगा इसमें आपको पकोड़े का भी टेस्ट आएगा वड़े का भी टेस्ट आएगा और पानी पूरी का भी टेस्ट आएगा तो वीडियो को एंड तक जूर देखिएगा और पसंद आए तो लाइक और शेर भी कर दीजिएगा तो चलिए फड़ा फड़ से शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैंने एक छलनी से ये दो कटोरी बेसल लिया है और इसको चान लेंगे बेसन को चानना जो है जुरूरी है इससे जो है इसमें लंप्स नहीं रहते और बैटर अच्छा बनता है तो ये देखिए इसको चान लेंगे बेसन को इस तरीके से अब इसमें नमक मिलाएंगे तो आदा चमाश नमक मिलाया मैंने और साथ ही जो है थोड़ी सी हलदी अभी इन सब को अच्छे से मीक्स कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालके हमने इसका बैटर त्यार करना है पानी जो है थोड़ा-थोड़ा करके डाले अगर हम एक साथ सारा पानी डाल देंगे तो वेशन में जो है लम्स पढ़ जाएंगे बैटर अच्छा नहीं बनेगा इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मिक्स करते जाए और एक बैटर बना ले इसका यह देखे इस तरीके से हमने क्या करना है कि बैटर को फेट नहीं कम से कम दस मिनट तक हमने इसको अच्छे से फेट नहीं ताकि इसमें एर जो है फिल अप हो जाए और जो हमारी जो फूलकियां पकोड़े हैं वो फूले फूले बने तो यह देखे इस तरीके से मिक्स करकर के फ्लफी से हमने कर ले इसको बैटर को है ये देखे अब का टोरी मरे दाल के हम चेक कर लेते हैं यह देखे हमने तो क 느 स्थमय हूल ना है तो यह ओंपर तयर गया इसका मतलब ये वैंड़ अँ मारा कृ तयार हो अब इसमें ओयल गरम हो गया और बगोड़े तल लेते हैं, इस तरीके से आप हां से छोट छोटे, इस तरीके से बना लीजिए, छोटे बड़े साइज आप अपने हिसाप से जैसे भी बनाना चाते हैं, उस तरीके से इसको तल लीजिए, यह देखिए, तो अच्छी तरह से साइड से हो जाएगा तो इनकी साइड चेंज कर देंगे और अच्छा से गोल्डन होने तक इनको फ्राई करेंगे हम तो यह दिखे अच्छा से गोल्डन हो गया है इनको निकाल लेते हैं और बाकी के भी ऐसे ही फ्राई कर लेंगे तो यह दिखें, यह कटोरे में मैंने पानी ले लिया है, थोड़ी सी इसमें हींग डाल रही हूं, यह नॉर्मल पानी है, बहुत थंडा भी नहीं है और गरम भी नहीं है, यह नॉर्मल टेंपरेचर वाला पानी है, थोड़ी सी हींग डाल के, अब यह सारे जो है, हमारे पको त्यार कर लेते हैं तो इस साइड मेक्सी के जार में सबसे पहले पुदीना पुदीने को अच्छे से दो के वाश कर लिया था और साथ ही इसमें धनिया दो हरी मिर्च एक अद्रक का टुगड़ा और साथ ही इसमें डाल देंगे ये कटी हुई अम्बी कच्चा आमें ये इसको छील कर और टुगड़े कर लिये थे इसके अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा सा इसमें वाइट नमक डालेंगे और इसको अच्छे से पीस लेंगे तो ये देखे एक बारी इसको चलाया है यह दिखे, इस तरीके से इसको छान लेंगे, ताकि जो भी इसमें कुछ रह गया है, जो पिसा नहीं है, वो अलग हो जाए और पानी हमारा एकदम से कलियर बने, यह दिखे, छोटी-छोटी अंबी के पीस और थोड़ा सा यह रह गया है, इसको हम निकाल देंगे, यह मिक्सी के जार में थोड़ी सी लगी हुई है, तो इसको भी पानी डाल के हम निकाल लेते हैं, यह देखे, इसको भी छान लेंगे, तो यह दिखे, पानी को हमने छान लिया है, और इस तरीके से, अब हम इसमें इसमें इमली का पानी डालेंगे, और थोड़ा सा जो है, इसमें गु उसको भी बैलेंस करेगा ये और बिल्कुल एक दम से पानी पूरी वाला जो पानी होता है वही वाला टेस्ट आएगा इसमें आपको अब हम इसमें बरफ डाल देंगे बस एक चीज का अपने ध्यान रखना है कि बरफ आपने तब डालनी है जब गुड जो है अच्छी तरह से इसमें गुल जाए उसके बाद ही आपने इसमें जो है बरफ डालनी है अब साथ ही थोड़े से धनिया और पुदीना के पत्ते और पानी हमारा त्यार है तो इस सेट देखें ये फूलकिया भी हमारी पानी में एकदम फूल गई है और इस तरीके से इनको हलके हाद से निचोड निचोड के हम ये पानी में डाल देंगे जो हमने पानी पूरी का पानी बनाया उसमें और फिर इनको ठंड़ा ठंड़ा सर्व करेंगे यदिこ नियर बहुत ही टेस्टी बनता है आप एक वार जरूर बना करें देखिए और मुझे विश्वास है कि आप यी वीडियो देखके जरूर बनाएंगे क्योंकि इस बनते ही इतना टेस्टी है और बनाना भी बहुत असान है और इस मौसं को और शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबाईए ताकि आगे जो भी मेरी रेस्पीज आए उसका नॉटिफियेशन आपको मिलता रहे फिर मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई